बिस्मिल्लाहि रह्मानि रहीम, हाई फ्रेंज, अस्सलामु अलेकुम अर्हमेतुल्लाहियो बरकातु हूँ, वेलकम टू माई चाइनल, घर का खाना वीद नूर जहान कीचन, क्या आपके बच्चे पत्ता गोबी नहीं खाते, और आप उन्हें खिलाना चाहते हो, तो आईए आज हम सब मिलके बनाएंगे, पत्ता गोबी के, क्रिस्पी, क्रंची, पकोडे, जिने खाते हैं किसी को भी पता नहीं चलेगा, कि यह पत्ता गोबी के है, या प्यास के, क्यूंकि मेरे बच्चों का भी यह हाल है, उन्हें पत्ता गोबी बिलकुल पसन नहीं है, मगर जब हम यह पकोडे बनाके शिलाते हैं, तो मज़े ले लेकर खाते हैं यह, तो इसलिए मैंने आप से आज यह रेसिपी शेयर की हूँ, ता यह शुरू करते हैं, देखिए आपर हमने 250 गराम पत्ता गोबी स्लाइस कट करके लिए है, और बिलकुल उसी तरह स्लाइस कट करके लि पत्ता को ब्लकुल मिल चुके हैं, अब हम दालेंगे आदा चमच जीरा, अर इसके बाद हम दाल रहे हैं गराँ मसाला आदा चमच, और दालेंगे लाल मिर्ची पौडर आप अपने सब से लिजे, हम यह पर आदा चमच से थोड़ा जाधा लेंगे, कुटा हुए धनिया ल और हमने यहाँ पर चिकन मसाला लिए है आदा चमच बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इससे और लेंगे आज वाइन कॉटर इस्पून इससे अच्छी तरह हाथों से क्रैश करके दाल रहे हैं इसके बाद दालेंगे बारी कटी हुई हरी मिर्चे अगर आप बच्चों के बना रहे है तो इससे स्किप कर सकते हो यह एक चमच है इसके बाद लेंगे आठ से दस कड़ी पत्ते के पत्ते इससे भी बारी कट करके लिए है और नमक लेंगे टेस के हिसाफ से हमने यहाँ पर एक चमच से थोड़ा कम दाले हैं क्योंकि आगे और भी चीजे मिलानी है अ इसे भी अच्छी तरह पत्ता गोबी में मिक्स कर देंगे बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची बनते है पकोड़े इससे और यहाँ पर हमने लिए है 200 ग्राम बेशन और इससे भी अच्छी तरह दालके मिक्स करेंगे एक के बाद एक तमाम चीजे दालते जा रहे है और भहुत गड़ा बेटर तयार करना है पकोड़े का और हमने गैस पे कड़ाई रख दिये है तेल वली गरम करने के लिए और आप देखिए थोड़ा थोड़ा पानी दालके हमने इससे अच्छी तरह मिक्स कर दिये है और सबसे आखिर में दाल रहे है बारिक कटा हुआ हरा धनिया इ देखिए अब हम चलते हैं कड़ाई के पास तेल अच्छी तरह गरम हो चुका है बिस्मिल्लाहिर्यमानिर्रहीम हमने गैस का फ्लेम पास रखे है और एक के बाद एक पकोड़े दालते जा रहे है जितनी कड़ाई में बैठेंगे और आप देख सकते हो बिल्कुल आसानी से पकोड़े कड़ाई में जा रहे है और दो से तीन मीट के बाद हम इसे फॉक की मदद से पल्टी कर रहे है ताकि दोनों तरफ से अच्छी तरह पकोड़े फ्राई हो तो आप देख सकते हो अच्छी तरह पकोड़े फ्राई हो रहे है मीडियम फ्लेम पे हमने गैस रखे है और 3-4 मिनिट होने पर हम इसे दोबारा पल्टी कर रहे हैं बहुत ही प्यारा कलर आ रहा है पत्ता गोबी के पकोड़े मीडियम फ्लेम पर हम इसलिए फ्राय करते हैं ताकि अच्छी तरह अंदर से सबजी भी पक जाए बिल्कुल कच्छी न रहे और आप देख सकते हो 7-8 मिट हो चुके है और माशारला दोनों तरफ से अच्छी तरह पकोड़े फ्राय हो गए है अब हम इसे बड़े च्छने से निकाल रहे हैं फॉक की मदश से बच्चे वे पकोड़े भी इसमें दालेंगे जारे में और आप देखिए बहुत ही प्यारा कलर आया है बिल्कुल क्रिस्प और क्रंची बन गए है पकोड़े और इसे गर्मा गरम निकालेंगे टीशू पेपर में ताके हलका ओयल जो बचा होगा वो भी टीशू पेपर खीट लेगा बिल्कुल आयली नहीं है देखिए एक के बाद एक बिल्कुल इसी तरह हम तमाम पकोड़े फ्राइ करेंगे तो बहुत ही जटपट बहुत ही आसानी से हमारे पत्ता गोबी के क्रिस्पी क्रंची पकोड़े बन के तयार हो चुके है इसे खाईए हरी चटनी के साथ या टॉमेटो केचप के साथ मेरी बच्ची आपको बता रही है कि देखिए अंदर से कितनी अच्छी तरह फ्राइ है जो बच्चे बड़े पत्ता गोबी नहीं खाते उन्हें इसी तरह पत्ता गोबी के पकोड़े बना के खिलाईए बहुत ही healthy सबजी है ये और बहुत ही मज़े लेके खाते हैं हर कोई किजी को पता ही नहीं चलता देखिए मेरी बच्ची भी खा रही है तो उमीद है यकिन है ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी और मेरे चैनल को लाइक करिए, शेर किरिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकोन जबरू दबाईए और कामेंट करके बताईए कि आपके बच्चों ने इसे खा के क्या कहा है आपसे तो अब हम मिलेंगे नए वीडियो में नए रेसिपी के साथ तब तक के लिए शुक्रिया, खुदा हाफीज, एंजाय योर डे, बाई दुआ में याद रखिये हैं